नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज जो आप देख रहे हैं ना, यह एक दिव्य चमत्कारी गुड़ औषधि है। दोस्तों, इसे दूधी घास कहा जाता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। दोस्तों, यह औषधि आपको आपके खेत, हार, घर के आसपास कहीं ना कहीं ज़रूर मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आप इसे जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। दोस्तों, हम इन घासों को देख तो लेते हैं, लेकिन हमें न जानकारी होने के कारण हम इनके फ़ायदों से अज्ञान रहते हैं। दोस्तों, इसके फ़ायदे इतने हैं, इतनी बीमारियों को मार गिराने में ये बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों, अगर आप इसे समझ लेंगे दूधी घास को, यह दूधी घास कई प्रकार की होती है, यानी दो प्रकार की होती है। एक छोटी दूधी घास होती है, यह एक लाल दूधी घास है। इसे, इसके पत्ते बड़े होते हैं और उसके पत्ते छोटे होते हैं। दोस्तों, इसके फ़ायदे के बारे में बात करें तो बहुत सारे फ़ायदे हैं। जैसे कि आपको शारीरिक कमजोरी है, किसी भी कारण से आपको कमजोरी आ गई है, यानी कि खान पान ना होने के कारण या फिर कुछ ऐसे गलत काम करने के कारण आपकी कमजोरी आ गई है, आपको दुबले पतले हो गए हैं, आपको रतौनी आती है, ऐसी बीमारियों से बिल्कुल मुफ्त में फ़ायदा पा सकते हैं दोस्तों, केवल इसका उपाय जानने के बाद। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आने के लिए। दोस्तों, आज इस फ़ायदे के बारे में हम बताएंगे, जैसे कि आपके पेट में कैसी भी कमियां होती हैं, पेट में हज़ारों कमियां होती हैं, उसको मार गिराने में ये सक्षम है। दोस्तों, अगर आपका पाखाना, जैसे कि आप पाखाना करने जाते हैं और आप दो से तीन बार जाते हैं या दिन में अधिक बार जाते हैं, समय समय पर आपको पाखाना लगता है, तो उसके लिए बहुत अच्छी गुणकारी औषधि है। इसका काम करके आप बिल्कुल भी औषधि को भूलोगे नहीं और आपके पेट के अंदर जो कमी है उन्हें मारने में सक्षम है। दोस्तों, जैसे कि आपका लीवर ख़राब रहता है और आपके पेट में गैस बनती हैं, तो उसको भी ख़त्म करने में ये एक दिव्य औषधि है। दोस्तों, इसके हम प्रयोग बताएंगे, जैसे कि आपके बाल झड़ते रहते हैं, झड़ना लगा रहता है, टूटते हैं, सर में दर्द होता है, तो उसके लिए बहुत अच्छी गुड़ औषधि है। दोस्तों, बिना किसी देरी के हम इस वीडियो में आपको फ़ायदे बताते हैं, कैसे यूज करना है, इस्तेमाल करना है। दोस्तों, अगर आपको शारीरिक कमजोरी है, जैसे कि आप परेशान रहते हैं, आप उस चीज़ से परेशान रहते हैं, आप समझ जाइए शारीरिक कमजोरी कौन सी कमजोरी की बात कर रहा हूँ मैं। ये हम गलती करते हैं बचपन में, उसका भुगतान हमें फिर करना पड़ता है। उसके लिए बहुत अच्छी औषधि गुण है, इसको भूलिए मत।
आपको क्या करना है, इसके रस को निकालना है और रस को निकालने के बाद में आप इसमें थोड़ा सा मिश्री मिला के, यानी कि 10 ग्राम रस में 5 ग्राम मिश्री मिला के अगर आप दो से तीन दिन इस प्रयास को करोगे ना तो आपके अंदर पावर बढ़ेगी, ताकत बढ़ेगी। ताकत की क्षमता हर किसी को ज़रूरी होती है ताकत की। तो आप में जो जो आपका टाइम पीरियड कम है उसमें आपको वृद्धि मिलेगी, क्षमता आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी दोस्तों। दोस्तों ये तो रही एक शारीरिक कमजोरी की बात। दूसरी बात यह है कि आपके पेट में जैसे कैसे भी कमियां आ जाती हैं, आपका लीवर ख़राब रहता है, आपकी सूजन आ जाती है पेट में, पेट में कीड़े होते हैं, उसके सब के लिए बहुत अच्छी औषधि है। अगर आप एक बार इसको यूज कर लोगे, इस्तेमाल कर लोगे तो नाम लोगे। दोस्तों इसका रस निकालिए 10 ग्राम के लगभग और रस को अगर आप पियोगे तो आपके पेट की सारी कमियां दूर हो जाएंगी। और हाँ दोस्तों, अगर आपके पेट में पाखाना बार बार लगता है आपको, तो आपके अंदर से खून निकलता है, तो उसके लिए आप दस, दस ग्राम रस में कुछ उसमें फिटकरी डाल के अगर पिएंगे तो आपका जो खून है, ब्लड है, ब्लड निकलता है लेटरिन रास्ते से, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों अगले फ़ायदे के बारे में बात करें दोस्तों, अगर आपके किसी के सर्दियों में या गर्मियों में नाक नकसीर की कोई भी परेशानी है, जैसे कि नाक में खून निकलता है, तो उसके लिए ये बहुत रामबाण औषधि है। दोस्तों क्या करें, आप इसके रस को निकालें और रस को निकालने के बाद में इसमें थोड़ा सा मिश्री मिला के अगर पिएंगे तो नकसीर की जो बीमारी है वो ख़त्म हो जाएगी, आपकी नाक से जो खून निकलता है वो ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों गर्मियों के टाइम पर नाक से खून निकलना कोई बड़ी बात नहीं है, तो इसको इस्तेमाल करके आप उसका भी फ़ायदा ले सकते हैं। दोस्तों अगले फ़ायदे की बात बात करें तो अगला फ़ायदा यह है कि अगर किसी भी माता बहना के दूध नहीं निकलता है, यानी कि दूध की क्षमता कम होती है, दूध नहीं निकलता है, उसके लिए ये रामबाण औषधि है। उसका बच्चा यानी कि भूखा रहता है तो उसके लिए बहुत अच्छी औषधि है। इसका उपयोग करके आप उस दूध को उतार सकते हैं। दोस्तों क्या करें, इसके पत्ते लें और पत्तों को पीस के उसका रस निकाल के पीने से माता बहनें जैसी होती हैं उनके दूध निकलने में ये बहुत बढ़िया औषधि है। दोस्तों इसका इस्तेमाल करके आप बहुत अच्छा काम कर सकते हो। दोस्तों अगर आप इसको रेगुलरली करते रहोगे तो आपके पेट की समस्याएं ख़त्म होती रहेंगी। सबसे बड़ी बात होती है, अगर आप दिन में दो से अधिक बार लेटरिन करते हो, मान लो दो से तीसरी बार अगर कर रहे हो तो आपके पेट की कमी है, तो उसका इस्तेमाल करके आप पेट की कमी को निकाल सकते हो और आप स्वस्थ बन सकते हो। दोस्तों इसकी ज़रूरत हर किसी को होती है, लेकिन हम न जानकारी होने के कारण इसको घास फूस समझ के फेंक देते हैं, उखाड़ के फेंक देते हैं।
इनके बहुत सारे उपचार हैं, इसके दूध हैं। दोस्तों, अगले फ़ायदे के बारे में बात करें, जैसे कि किसी के मुँह पे पिंपल्स होते हैं, दाग धब्बे होते हैं, पुराने से पुराने दाग धब्बे होते हैं, तो उसके लिए बहुत रामबाण औषधि का काम करती है मित्रों। अगर आपने औषधि गुड़ को समझ लिया तो समझ लो आपका चेहरा कैसा भी हो, आपके चेहरे पे दाग हों, धब्बे हों, किसी भी प्रकार के दाग धब्बे हों, उसके लिए ये रामबाण का काम करती है, समझ लीजिए। दोस्तों, अगर आपके फोड़ा फुंसी है तो इसका दूध लें, इसका दूध निकलता है, दूध लें और वो फोड़ा फुंसी पे लगाने से फोड़ा फुंसी ख़त्म होते हैं और दोबारा लगने की समस्या जो वो होती है वो कम हो जाती है। जैसे कि मैंने बताया कि दाग धब्बों, दोस्तों इसके पत्ते लें और पत्तों को रस निकाल के या फिर इसके ऐसे ही रगड़ के अपने चेहरे पे लगाएंगे तो आपके दाग धब्बे काले सफ़ेद कैसे भी धब्बे हों उनको मार गिराने में सक्षम है। दोस्तों, हम अलग अलग ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमारे क्रीम पाउडर जैसे कामों को इस्तेमाल करते हैं, उनको उनसे बढ़िया यह एक औषधि गुण है। इसको यूज और इस्तेमाल करके आप सारी परेशानियों से दूर रह सकते हैं। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें लाल कलर का बटन दबा के। नमस्कार, राम राम सभी भाइयों।